आपका अपने यूटूब चैनल डिवाइन मैस्ट मैजिक्स में आज हम लोग सीखने वाले हैं डिफ्रेंसियसन और डेरिवेट्व यह आज का हमारा तीसा लेक्चर है क्विक रिविजन का तीसा लेक्चर हमीं स्टार्ट किये हैं पहरे लेक्चर में हम लोग और डिफ्रेंट डिफ्रेंट टाइफ कि जो फंक्सन स्टे उनका डेजी रूट सीख चुके हैं तो आज हम जो श्टार्ट करने वाले हैं ओ तौछ पांच फंसन थे पांच फंसन का हम कंो पढणने वाल जो कका मिक्स क्वेश्चन सबका मिक्स स्वेशोन अईमास वीडियो अनत्कार बंचे ले रहें और सकते हुई ऑपको नीचक्या है कई सब्सक्रार्मों किसी भी श॒ब सकते हैं बिना लेंट की वीडियो का Рी में और जो जो फार्स्ट और शेकेंड लेक्षर इसका हुआ है आप जाकर यह सकते हैं विकॉज उसमें ही सारे बेसिक्स एंड फार्मुले एंड जो इंपोर्टेंट चीज है फार्मुला को हाउ वी कैन अप्लाई ओके और और एंड वेन वी कैन अप्लाई वाट विल बी दो फार्म फा प्रसंद में आएगा ओके सो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर अग्जाम्पल नमबर वन हम लो ले रहे हैं आज कि इफ कि वाई कोल टू एक्स दब पावर थी बाई टू प्लस इद पावर एक्स प्लस टेंद पावर एक्स देन फाइंड जब आप उस वीडियो में देखेंगे तो हम इसमें बताए हैं वाई बन का मतलब क्या होता है डी वाई बाई डी एक्स डैट मिस फार्स आडर का डेरिवेट्व जो होता है उसके बारे में बात कर रहा है या आप कंफ्यूज हैं तो आप यहां पर डी बाई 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 ड करना पड़ेगा विकॉज यहां पर वाई डी बल हमारा क्या है एक्स दिख रहा है ओके तो वाई डी बल हमारा जब एक्स है तो हम एक्स के ही रस्पेक्ट में इस फंक्शन को डिफ्रेंशेट करेंगे वाई बन वाई बन का मतलब फर्स्ट आर्डर डेरिवेट्व विद oups एक्सAndra से मालूमपड़ा शो यहां फार है है कि वाई-डिययबल क्या है माया एक्स है तो हमें 391 को डिफ्रेंशेट करेंगे फिद रेस्पेक्ट टू में में leveraging करेंगे उक्याawan क्या है सब्सक्राइट घिवन डैट y equal to x the power 3 by 2 plus e the power x plus 10 the power x this is the equation number 1 this is the equation number 1 tone-licking एवाल differentiating 1 with respect to x we have dy by dx that means d dx of y जैसे टोन लिखते हैं d by dx जो ऑपरेटर है दोनों साइड में यूज हो जाता है जब आपरेटर यूज हो जाएगा तो अपना आउटपूट देगा ही देगा जब आपरेटर कुछी चीज़ का लगाते हैं जैसे अगर हम आप से बोलें यहां पर फाई है और यहां पर टू है मैं अगर आप से बोलू कि इसके क्या आएगा आप तुरंत क्वेस्टनिंग करोगे कि बीच में ऑपरेटर क्या है अगर मैं ऑपरेटर इंडू लगा दिया ऐसक बोल ते थे सिदा सिदा अगर मैं आपरेटर यहां पर प्लस तू लगा दिया ताँ आप सेजमात मिसं ऑपरेटर जैसे जैसे चेंज होते हैं वैक्त चेंज होता है प्योंगे वीसटा आपका आउट्फि भी चेंज होता है मैं राइक Склек ddx of y, x the power 3 by 2, e the power x plus 10 the power x, okay, so d by dx जो operator है, ddx of y, operator जाएगा, इसके पास, d by dx of x the power 3 by 2, plus d by dx of e the power x plus d by dx of 10 the power x, okay, अब यहां पर हमें देख रहे हैं, इसका जो बेस है हमारा क्या है, वर्येबल है, और जो पावर है, क्या है, constant है, यहां पर हम गोग मतलब चेंज है थोड़ा सा यहां पर, आखे सो हम इसको सौल करने के फार्मॉरे हम वीडियो वन में सौरी वीडियो 1 अटू में दोनों में मिला करके हम आपको इसका बता चुक आ है कि यह फार्मॉरा हम कहां पर लगाने वाले हैं सो मैंना लेट की हुए हम इसको solve करते हैं ओके डी डी एकस आफ वाई इक्वल टू ये इसका येन की वैलू है ये किसकी वैलू है येन की वैलू है because अफने को पता है d by dx आफ एकस दा पावर n एकॉल टू n इंटू x इंटू n-1 so sorry n इंटू x दा पावर n-1 so यही फार्मुला हम लोग लगाएंगे यहां पे 3 by 2 इंटू x दा पावर 3 by 2 minus 1 plus d by dx आफ e the power x that means e the power x का derivative में चैंजा क्या होता है इधा पावर X इंदता है, तो ए अपको क्या मिलेगा इधा पावर X, अब यहां प्रहुरु का आने हैं का बेस क्या है? कॉंस्टेंट है, पावर क्या है, वरियेबल है, फॉर्मॉल्ला इसका भी लिखा दिये हैं आपको, दीबाई DR s of A the pap आवर X, A the power X log base E A right so यहाँ आप़े A की value क्या है आप compare करेंगे तो A की value क्या मिलेगे आपको 10 मिलेगी A की value क्या है यहाँ पर 10 तो जहाँ जहाँ formula के output में A है वहाँ वहाँ आपकर कर देंगे 10 पूट कर देंगे उसका derivative मिल जाएगा A the power X that means 10 the power X into log base E 10 ओके तो यहाँ इसको solve कर लेते हैं हम लोग D dx of y equal to 3 by 2 X the power 3 by 2 minus 1 fraction से आपको तो आता है 3 by 2 सबको मालूम होगा फिर भी देख लेते हैं यहाँ कुछ नएत 1 L से मिलेंगे 2 और 1 का सिंट 2 हो जाएगा फिर इसको simplify करने का बाएद मिलेगा 3 minus 2 that means 1 by 2 X the power 1 by 2 plus E the power X plus 10 the power X into log base 10 आप यहाँ सम को छोड़ सकते हैं अगर आपका मर्जी है तो आप यहाँ पे root डाल सकते हैं because X the power half है that means यहाँ पे root आ सकता है ओके ए इसका final answer आ जाएगा आई होप आपको यह समझ में आया होगा आप इसको जल्दी जल्दी एकदम note कर लिजिए समझ लिजिए चाहिए तो इसका SS ले लिजिए आप इसका लम बाहिए उन्दी लेए उन्दी नवेए बाहिए आप पे अर्णाब चाहिए okay आप आप नोट कर लिए होंगे आप इसका एसेस ले लिए होंगे तो हम आभी चलते हैं इसी सीरीज में दूसरा क्वेश्टन लेते हैं ओके शेर आप कर दे रहे हैं अब जो नेक्ट स्केश्टों हम लोग लेने वाले हैं कुछ इस तरीके से हैं स्वारी मार्कर आए थिंग्ट चेंज करना पड़ेगा ओके मार्कर मैंने चेंज कर दिया देखते आगे क्या है इफ एफ आफ एक्स इक्वल टू इफ एफ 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 एक्स इक्वल टू इफ एफ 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 अफ्ट कि वान आपां एकस धन फाइंड इसका मतलब डीट एकस ऊपर एकस फांड़कर ना इसका सो आप एक question को देखकर कि आपको समझ में आ रहा होगा कि हमें कौन सा formula कहां पर use करना है और किस तरीके का form है यहां पर आपको देखते लिख हो जाना चाहिए mind में किस function का जो base है वो क्या small e है that means यह तो exponential है and इसका base क्या है constant है और power पर क्या है variable है तो इसका एक कौन सा function होगा algebraic function होगा इसका formula हम आपको दे चुके है and 1 upon x यह तो x है यह तो algebraic होगा ही होगा so हम अभी देख रहे हैं कि जो हमारे पास जो question है जितने function आये है सब का derivative हम हम सीख चुके है और फार्मले अपने को मालूम है so हम इसका solution बिना रेट की स्टार्ट करते हैं और देखते हैं solve करने की कोशिज और समझाने की आपको कोशिज करते हैं कि हम लोग कैसे question को solve करते हैं given that f of x e the power sin x plus 10 the power cos x plus 1 of 1 x equation number 1 tone-licking I differentiating one with respect to x we have okay with respect to x we have d by dx of f of x d by dx of e the power sin x plus 10 the power cos x plus 1 upon x okay okay so अब इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं d by dx of x का मतलब f dash of x हम लोग सकते हैं इसको rule है आप भी लिख सकते हैं इसको सब लोग लिख सकते हैं जब हम लिख रहे हैं आप लोग भी लिख सकते हैं ठीक है यह फार्मुला बेटा ठीक है यह फार्मुला है नोट का लिजी इसको आगे चलते हैं d by dx of e the power sin x प्लस operator इसके पास भी जाएगा d by dx of 10 the power cos x प्लस d by dx of 1 upon x operator सब पर operate हो गया ओके operator सब पर क्या हो गया operate हो गया अब इसके आगे हम लोग चलते हैं क्या आएगा अब इसका base हमने फार्मुला इसका दे चुके हैं फिर भी हम आपको side में लिख के दे रहा हैं d by dx of e the power f of x equal to formula होता है e the power f of x into d by dx of f of x ओके फिर फार्मुला हम वीडियो 2 में जो हमने इसका lecture number 2000 में हम दे चुके हैं फिर भी हम आपको side में लिख दे रहे हैं आपके e the power f of x that means e the power sin x into d by dx of sin x plus इसका base क्या है इसका base क्या है constant है तो base constant वाला formula हम लोग यूज़ करेंगे d by dx of a the power f of x a the power f of x into log base e into a d by dx of f of x okay so 10th power cos x into 10 into d by dx of cos x plus d by dx of x the power minus 1 हम लोग सकते हैं 1 upon x को x के power minus 1 हम लोग सकते हैं okay so f dash of x equal to e the power sin x into sin x का derivative होता है cos x sin x का derivative क्या होता है operator अभी यहां तो नहीं लगा हुआ है operator इसके पास है तो output वही देगा operator जब तक यहां लगा था तो e के power that means exponential का जो output था वह मिला था अपने को यहां पे ठीक है अब operator यहां पे लगा है cos पे sorry sin पे तो क्या देगा cos x plus 10 the power cos x into log e base 10 into operator अभी d by dx आप cos x है तो यहां पे क्या लिए देंगे minus sin x plus minus 1 x the power minus 1 minus 1 okay because formula अपने को मालूम है d by dx of x the power n equal to n into x the power n minus 1 okay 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 board में थादा congested है आप लोग इसको note कले जिए किया आगे हम continuous हम को करते है okay note कले जिए या तो इसका assess ले लिजिए okay okay कि आप कम्प्लीट कर चुके होंगे फार्मुला मैं साइट थो थोड़ा रॉफ कर देना चाहता हूं और आप देख रहे हैं यहाँ पर डी बाइड एक साफ एक्स देपावर रहें बाकी इदर का इस्टेप आपको समझ में आया है ओके यहाँ पर डी बाइड एक साफ देपा हम इसको रफ करते हैं अभी और इसदर कंटिन्यू करते हैं ओके एफ दस आफ एक्स इस इक्वल टू ए दपावर साइन एक्स इंटू कॉस एक्स प्लस टेन दपावर कॉस एक्स कि इन्टू लोग बेस एक टें पिनटन को यहां पर मैनस और क्रण प्लस है तो मैनस ब्लस क्या हो जाएंगे हो मैनस त्यां लगत देंगें hen इन्टू सी जाह सुछ यहाँ पर ए माइनस वन और प्लस वन क्या होजाएगा माइनस वन का मल्टिपलाइ करेंगे हज जी टर हो माइनस टू हो जाएगा हो ओके तो इस एकोल टू क्वाज एसको पर लिख लेंगे cos x into e the power sin x minus sin x 10 the power cos x into log base e the 10 into okay, sorry, minus लगा देंगे, minus 1 upon x square, इसको नीचे लाएंगे, तो क्या हो जाग पाव इसका, positive हो जाएगा, x to power minus 2 को अगर हम लिखना चाहेंगे, तो क्या लिखेंगे, 1 upon x to power 2, this is the final answer, अब नोट कर लिजे इसको, okay, I hope कि आप complete कर चुके हो, अगर इस question में आपको कुछ भी doubt है, आप comment box में जाके comment कर सकते हैं, और हम वहाँ पर आपका, अगर आपको कोई भी question हो, किसी तरीके का, किसी भी board का, अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, हम mathematics में derivative सीख रहे हैं, आप किसी भी board के हो, आप हमको comment box में जाके comment करेंगे, हम आपके question रहेगा, हम उसका solution आपको देने का कोसिस करेंगे, ओके, हम इसको rough कर देते हैं, एक next question लेते हैं अब, next question हम लो लेंगे, देखते हैं इस question का base क्या है, कैसे हम इसको solve करते हैं, okay, example number 3, example number 3, okay, next question हम लो देखते हैं, y equal to root of e the power root x, then find dy by dx, एक question है, इसका हम solution आपको दे रहे हैं, इसको कैसे solve करेंगे, इसका एक formula है, d by dx of root f of x, formula आपका 1 upon 2 root f of x, इन्टू d by dx of f of x, एक formula है, कोई function root में आ जाए, तो इसका derivative हम आपको कैसे करेंगे, okay, okay, सबंग आपको, यहां सम देख रहे हैं, formula को apply करते है, formula आप याद रख लिजीगा, root में कोई function आए तो, कोई function, root में आए, तो इसको कैसे करेंगे, हम लो differentiate करेंगे, उसका output क्या आएगा, solutions का देखते हम लोग, given that, root of e the power root x, एक्वेशन नमबर वन, d i f f differentiating 1, with respect to x, we have, d dx of y, is equal to d y dx of, root of e the power root x, okay, operators के जैसा लग रहा है, root, इसके according output आए गाएगा, output इसके according आएगा, because function हमारा किसमें है, root में है, जब हमारा function root में होगा, तो जो उसका output आएगा, वो root के according आएगा, root के according formula क्या है, हमारा 1 upon 2, 1 upon 2 लिखेंगे हम लोग, root में f of x है, root में क्या लिखेंगे, e the power root x, root x into, d by dx of, f of x आप मारा यही है न, जो अंदर का material है, यही है न, जो अंदर का item है इसका, यह अंदर वारा जो item है, यह क्या है हमारा, root में जो f of x, to indicate कर रहा है यहां पर, जो f of x मारा क्या है? e the power root x, so, e the power root x, ऑके, अब operator यहां तक लग चुका है, is کیा आग, operator यहां पर आगया है, यहां पर base क्या है, मारा e है, that means, अब क्माइनसा फाम बना रहा है, exponential बना रहा है, exponential फाम बना रहा है, तो हम जो इसका output आएगा इसके आगे वाला ddx of y equal to 1 upon 2 root e the power root x into exponential का अब फार्मला हम देखे थे पीछे, इसके पीछवाले question में हमने फार्मला लिखा था तो अब हम यह नहीं लिखे रहे हैं फार्मले को, e the power root x into d by dx of root x, ok, dy by dx is equal to 1 upon 2 root e the power root x as it लिखेंगे, e the power root x, इसको as it लिखेंगे, into e the power root x into, अब वापिस से root x आया है, that means फार्मला यह लिखेगा 1 upon 2 root x into d by dx of f of x, अब f of x के place पी क्या है, यहाँ पर x है, जहाँ x लिख देंगे, और अपने को मालूम है कि x का x के respect में, derivative में सा क्या मिलता है, 1 मिलता है, क्या मिलता है, 1 मिलता है, so d dx of y equal to 1 upon 2 root e the power root x into e the power root x into 1 upon 2 root x into 1, ok, d y by dx is equal to, ok, उपर का, उपर मल्टिप्लाई, नीचे का, नीचे मल्टिप्लाई, e the power root x, 224 root x into root e the power root x, ok, this is the final answer, ok, जहाँ पर जो operator रहेगा ना, उसके according उसका output लिखा जाता है, आप patience रखके क्योल काम कीजिए, ok, जहाँ पर root का operator था, function था, तो root वाला operator का output आ गया, जहाँ पर e पर operator आ गया, exponential कर रहा गया, वापिस root आया, वापिस root का operator लगा, ok, note कर लिजिए, जाँ अची हम जहाँ रहां, मुझस का operator रहाँ रहाँ? código आँ ए आएकतल आइकांई यो में आईको कि कि लाओ के पिद लाओ कर दोग के कि लाओ कि डिप्र exactamente कि शुब है कर दो एंद एक ज़ ईतरा एंद विलुटनर और यंद एंद रहो जड़े. कि अ थो प्रेम कर दोडने कि पार म hetलो प्रेती ते से रहों, दो नहाई है. कि बेसे हैं जर मैं एकशनों और मैं जरते हैं, जरते हैं चुर्णनिक मैं जरते हैं, ओके अपको कुश्चन समझ में आ गया होगा हम इसको रफ करके आगे कुश्चन लेते हैं ओके है ओके रफ करते कुश्चन को मुड़ो एक्जाम्पल नमबर फोर if y advocate वे इस्माल फोर्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्टs X the power 2 plus 5 the power X then find dy by dx okay सब्सक्राइब को कैसे सब्सक्राइब करें इसको बहुत सिंपल क्वेश्टन है ज्यान समझेगा इसको given that given that commerce students इसको ज्यादा सब्सक्राइब कर सकते हैं science वाले तो करेंगे करेंगे इसके पिछल वाज जो समुगा ओ रिलेटेट था science वालों से विकोज में साइन कॉस्ट का डेरिवेट हो आया था साइन कास्स डैट में स्टिग्णामेट्रिक फंक्सन commerce वाले student को नहीं है उसका डेरिवेट फंक्राइट को ने लिए commerce student को नहीं है वो क्यों science student के लिए है बाकि logarithmy function है exponential है algebraic है okay and parametric form उतों बताएंगे भी हम polar form भी बताएंगे इसका ठीक है है तो next video में हम उसके बारें discuss करेंगे इस video में टाइम नहीं उतना ओके तो हम इसको start करते हैं अब है कि तो लुशन करता है करते हैं हम लोग इसका solution क्या होगा इसका d dx of sorry पहले हम लोग लिखेंगे y equal to e the power log x plus x square plus 5 the power x equation number 1 differentiating 1 with respect to x we have d dx of y d dx of e the power log x plus x square plus 5 the power x operator सब के पास जाएगा d dx of y d by dx of e the power log x plus d by dx of x square plus d by dx of 5 the power x operator सब पे operate हो जाएगा अब operator जब सब पे operate हो गा है तो अपने function के according सबका output भी आएगा जैसा जो function है वो ऐसा उसका output भी आएगा so output क्या जाएगा इसका d dx of y e the power f of x that means e d by dx of e the power f of x formula मालूम है उसके according हम इसका output लिख रहे हैं ओके e the power log x into b by dx of log x plus इसका भी output का फार्मुला इसका बेस क्या है variable है पावर क्या है इसका पावर क्या है constant base क्या है variable formula के लिए विद्या हूँ इसके according हम इसका output लिख रहे है 2 into x the power 2 minus 1 plus इसका base क्या है constant power क्या है variable 5 the power x into log base e 5 ok d dx of y is equal to e the power log x into d by dx of log x that means 1 upon x plus 2 into x the power 2 minus 1 that means power 1 लिखेंगे 1 लिखेंगे को कुछ मत्ला ना है इसलिए हम नहीं लिखेंगे आपे plus 5 the power x into log base e the 5 this is the final answer ok I hope कि ये question आपको समझ में आया होगा आप note कर सकते इसको या तो इसका SS ले लिजे कि नहाँ में आपको सकते hot इसको में आपको fresh ही आपको कि अपको समुझे को अल्पिछे, लेजाँ को समें आपको काτα सकते ही ले ले लेसगी घुल-समघ्न को बत युद्र सब्सक्रण सब्सक्राइब करते हैं जो मेतिड मैं आपको सिखा रहा हूँ उस मेधर से आप फॉलो किजिए आपको टोटल लॉंग कट नहीं जाएगा इतम स्वाट कट में सटी के इंसर आएगा ओके स्टार्ट करते हैं इन स्टार्ट का क्वेश्टन है बोर्ड में दो बार पूछा भी जास चुका है क्वेश्टन टेक्स्बुक में बहुत लंबे चोड़ी तरीके से सॉल किया अश्कों ओके तो देखते हैं एक्जाम्पन नंबर फाई हम लोग क्वेश्टन है कि जो एक्वेश्टन दिया गया है y जूछ दो पावर साइन एक्स स्कूर इसका डेरीवेट्व केंड़ धैट मीस ऑवकल लच ऑवकलन गुडांग करना है विद रेस्पेक्टू एक्स फांक्शन का क्या करना है आउखल लन गुडांग करना है तो कि आते हैं हम लोग कि गीवन देट जो फार्मॉला मैं ने दिया था वही फार्मॉला आप याद किजिए उसी को अप्लाइ किजिए एक्जाक्ट एंसर आएगा यू और वी रेने कुजरुद नहीं है क्वेश्टन को लेंदी कराने का सेंस नहीं मेरा है मेरा सेंस के वाल यहीं है कि आप लोग को कितना इजी तरीके से मैं आपको बता पाऊं कितना इजी वे में आपको मैं सिखा पाऊं ठीक है जो प्राब्लम हमने फेस करी थी वो प्राब्लम आप लोग फेस ना करो ओके देख को दिए देबल एफ दिफ्रेंशियेटिंग वन विद रेस्पेक्ट टू एक्स वी हैव डी डी एक्साफ वाई डी डी एक्साफ एदर पावर साइन एक्स स्क्वेर अब यहां पर हम देख रहा है कि जो डी बाइट इस अपरेटर हमारे लगा हुआ है वहां पर पहले नंबर स्वेथर अपर कौं दिख रहा है आपको एदिख रहा है that means exponential फंक्साने कांसा फंक्सान ऑओ जब औज पर मिलेगा तो d dx of y आपको मिलेगा e the power sin x square into d by dx of sin x square because formula मालूम है d by dx of e the power f of x equal to e the power f of x into d by dx of f of x यह formula पता है इसके according हमने इसको break कर रहा है अब d dx of y इक्वल टू और यहां से हट चुका है और इसके पास है e the power sin x square into यहाँ पे pfa का मैंने एक रूल बताया था आप वीडियो जो लेक्चर मेरा वन है आप उसमें pfa को समझ सकते हैं यह फिरूल क्या है उसके according हम इसको break कर रहे है यहां पर sin को पर पावर कुछ भी नहीं है यहां पर क्या है function और angle है तो फ़हले function को differentiate करेंगे function को differentiate करेंगे cos x square लिखेंगे और जब angle को differentiate करेंगे तो d by dx आफ x square लिखेंगे ओके ओके dy by dx is equal to e the power sin x square into cos x square into x square खड़े जोटी क्या मिलेगा 2x so dy by dx x equal to 2x into e the power sin x square sorry इसको पहले लिख सकते हम लोग cos x square into e the power sin x square this is the final answer okay this is the final answer I hope कि आपको एक question समझ में आया होगा इस याड़ी का question है board में दो बार पूछा जा शुका है जोसका solution है बहुत typical बना के दे दिया गया है टेक्सबुक में है ऐसा टोटा नहीं दिया गया है इसको आप follow कीजिए okay आप लोट कर सकते हैं या तो इसका इसस ले लिजे okay अब हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और उसमें हम लोग सीखने वाले हैं पैरामेट्रिक फार्म सिखेंगे कि मल्टिप्लिकेशन यू इंटू वी रूल एंड कोसेंट रूल okay एंड एक स्पेशल टाइप के फंक्शन के बारे हम डिसकस करेंगो आपके अगर लॉग के बेस हमारा कोई कॉंस्टेंट हो उसका डेरेटर हम लोग कैसे फंड आट करते हैं ओके इसी के साथ आज का वीडियो हम यह पर खत्म करते हैं तब तक के लिए बाए करते हैं